Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं YouTube की सभी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में। YouTube channel की सेटिंग से लेकर YouTube पर वीडियो अपलोड करने तक की सारी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को आज हम इसी वीडियो के अंदर जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक भी कीजिएगा और Channel पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि ज़्यादातर लोग आज के टाइम पर भी अपने फ़ोन से ही वीडियो अपलोड करते हैं या अपने YouTube channel को चलाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पर हमने YouTube channel अपना ओपन कर लिया है। देखिए आपको ये हमारा पेज दिख रहा होगा YouTube का। तो देखिए जब आप लॉगिन करेंगे तो इस तरह से आपका पेज खुलता होगा। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स का। तो चलिए सबसे पहले हम यहीं पे सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि हमें क्या-क्या सेटिंग्स मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद हम YouTube के और फीचर्स के बारे में भी आपको यहाँ पर भी बताएंगे। तो देखिए जब आप यहाँ पे सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे ना तो फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि general, channel, default uploads, permissions, community और ये दो तीन ऑप्शन है। ये किसी वैसे हमें यूज़ के नहीं होते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके हम इन सारे पहले से सेटिंग्स को पहले हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले जनरल सेटिंग्स। तो जनरल सेटिंग्स के अंदर क्या है फ्रेंड्स, डिफ़ॉल्ट यूनिट्स, यानी कि आप यहाँ पर हमें इनकम जो है वो सेलेक्ट करनी पड़ती है करेंसी। तो यहाँ पर यूएस डॉलर ही हमें सेलेक्ट करके यहाँ पर रखना पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, सेकंड नंबर की जो ऑप्शन है वो है Channel. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती है क्योंकि यहीं पर हमें अपने Channel की सेटिंग्स करनी पड़ती है और वही आगे चल के आपके Channel को ग्रो करने में हेल्प करता है। तो चलिए Channel पे मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ सेकंड नंबर के ऑप्शन पे। आप भी अपने Channel पर जाकर इस तरह से ज़रूर सेटिंग्स सारी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि पहला नंबर का है बेसिक इन्फो। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले तो अपनी कंट्री जो है वो सिलेक्ट करनी है। जैसे कि मैंने यहाँ इंडिया कर दिया है, आप जिस भी कंट्री से बिलोंग करते हैं आप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको Keywords. अब ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों, यहाँ पर Keywords मतलब क्या? तो दोस्तों Keywords का मतलब यहाँ पर यह है कि आपका Channel जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करता है वो उससे रिलेटेड वर्ड्स आपको यहाँ पर लिखने पड़ेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये Channel मेरा टेक्नोलॉजी से या YouTube से रिलेटेड है, तो यहाँ पर मैंने YouTube से रिलेटेड जो Keywords हैं वो लिख लिखे हुए हैं, जैसे कि YouTube settings, YouTube new updates, ठीक है, new information, channel setting, new channel, channel updates. तो इस तरह के Keywords आपको यहाँ पर लिखने पड़ेंगे ताकि YouTube को ये पता चले कि आपका Channel किस कैटेगरी से बिलोंग करता है और आप किस तरह का कंटेंट अपने Channel पर डालते हैं। मान लीजिए आपका Channel है बच्चों से रिलेटेड, तो आप यहाँ पर उस तरह के Keywords अपने लिखिए। आपका Channel है अगर गेम से रिलेटेड, तो आप यहाँ पर गेम से रिलेटेड लिखिए, जैसे कि new games, new game launch, playing games, इस तरह के Keywords अपने छांट छांट के आप यहाँ पे लिखिए। Keywords बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है आपके Channel को ग्रो करने में, तो Keywords आप ज़रूर लिखिए और मैक्सिमम 500 वर्ड्स हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, तो आपको 500 वर्ड्स तक ही ज़रूर लिखना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा Keywords आप लिखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा वो आपको बेनिफिट देगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलता है एडवांस सेटिंग का। अब यहाँ एडवांस सेटिंग्स में क्या है वो भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर अपनी ऑडियंस के बारे में आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रख सकते हैं, यानी कि आपका Channel अगर बच्चों से रिलेटेड है, आप अगर बच्चों से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं, बच्चों की वीडियो बनाते हैं, बच्चों को लेकर वीडियो बनाते हैं, तो आप यहाँ पर अपने Channel को बच्चों के लिए सेट करके रख सकते हैं। तो जब भी आप वीडियो बनाएंगे तो YouTube जो है वो बच्चों से रिलेटेड वीडियो जो कंटेंट है वो बच्चों के पास ही भेजेगा उसको, ठीक है। अगर आप यहाँ पर नहीं बनाते बच्चों से रिलेटेड तो आप यहाँ पर नो करके रखिए, जैसे कि मैंने यहाँ नो करके लिखा हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि आप हर बार जब भी वीडियो बनाएं, जब भी वीडियो अपलोड करें तो खुद ही सेलेक्ट करें कि बच्चों से रिलेटेड है या नहीं, तो आप तीसरे नंबर पे ऑप्शन सेलेक्ट करके यहाँ पर रखिए। तो जब भी आप वीडियो डालेंगे तो आप यहाँ पर आपसे वो पूछेगा कि ये वीडियो बच्चों से रिलेटेड है या नहीं, तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब नीचे एक ऑप्शन है गूगल एड्स अकाउंट लिंकिंग। देखिए फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पर कोई अकाउंट जो है वो गूगल एड्स से नहीं अभी लिंक किया हुआ, तो ठीक है, यहाँ पर आप क्लिक करके इसको अपना अकाउंट कोई भी है तो वो आप लिंक भी कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए नीचे कुछ ऑप्शन है, हमें यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप इसको करके रख सकते हैं allow viewers to clip my content, तो आपके जो व्यूवर्स हैं वो आपके Channel के ऊपर क्लिप अपना जो है वो कर सकते हैं, जैसे कि टैग्स करते हैं ना, उसी तरह का एक क्लिप होता है। आप यहाँ पर इनको पढ़ भी सकते हैं फ्रेंड्स, सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई है। नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर Channel Visibility. Channel Visibility मतलब ये है कि आपका Channel किन लोगों के पास विजिबल रहे, यानी किन लोगों को आपका Channel दिखे। तो अगर आप चाहते हैं कि कुछ यूज़र्स से आपका Channel हाइड रहे, यानी कि कुछ लोगों को आपका Channel ना दिखे, यानी कि जैसे बहुत से ऐसे होते हैं ना जो आप नोटिस कर लेते हैं कि भाई ये बंदा मेरे Channel पर बिना मतलब के कमेंट कर रहा है, गंदे गंदे कमेंट कर रहा है या कुछ मिस बिहेव वाली चीज़ें कर रहा है, तो आप या हाइड Channel पे क्लिक करके ना उन लोगों से अपना Channel को हाइड भी कर सकते हैं, उन लोगों को आपका Channel नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये कुछ Channel सेटिंग है। और यहाँ पर अपना ये देखिए मैनेज YouTube अकाउंट, तो यहाँ पर अपने अकाउंट को आप मैनेज कर सकते हैं। और नीचे है YouTube को रिमूव करने के लिए, तो आप Channel अपने कंटेंट को रिमूव करना चाहते हैं तो डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करके इसको कर सकते हैं। तो ये कुछ Channel कुछ सेटिंग्स हो गई। तीसरा है फीचर एलिजिबिलिटी, जो तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स यहाँ पर फीचर एलिजिबिलिटी। अब हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर फीचर एलिजिबिलिटी का ये है कि जो YouTube के जो फीचर्स हैं, जो प्रीमियम फीचर्स हैं, वो आपके लिए एलिजिबल हैं या नहीं, तो वो टाइम टू टाइम धीरे धीरे करके सभी लोग एलिजिबल हो ही जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर स्टैंडर्ड फीचर्स है upload video, create playlist and add collaborators वगैरह, तो ये तो सभी लोग के लिए इनेबल ही रहता है। दूसरा जो फीचर है वो 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो आप अपलोड कर सकते हैं, कस्टम थंबनेल अपना लगा सकते हैं, आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। ये उनके लिए एलिजिबल रहता है जो अपना Channel वेरीफाई करवा लेते हैं, यानी कि मोबाइल नंबर वेरीफाई करवाना होता है और अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी होती है। उसके बाद आप इसके लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। तीसरा है एडवांस फीचर, तो इसके अंदर जो है आपकी जो डेली वीडियो अपलोड करने की लिमिट है ना वो बढ़ जाती है, ये भी टाइम टू टाइम हो ही जाती है, इसमें हमें कुछ करना नहीं होता फ्रेंड्स, ठीक है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं नेक्स्ट सेटिंग की, वो है डिफ़ॉल्ट अपलोड्स। ठीक है, देखिए डिफ़ॉल्ट अपलोड्स, अब हम यहाँ पर क्लिक करके आपको बताते हैं। तो डिफ़ॉल्ट अपलोड्स का मतलब क्या होता है, जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे तो उसके अंदर आपको बार-बार एक ही चीज़ ना लिखनी पड़े। जैसे कि बार-बार हमें क्या लिखना पड़ता है, Channel का नाम बार-बार हमें लिखना पड़ता है, कुछ Keywords हमें बार-बार लिखने पड़ते हैं, कुछ टैग्स हमें बार-बार हर वीडियो में डालने पड़ते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि वो बार-बार ना लिखना पड़े और आपका टाइम बचे, तो आप यहाँ पर उसको डिफ़ॉल्ट अपलोड्स पे सेट करके रख सकते हैं। तो जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे तो वह आपको ऑटोमेटिक यहाँ लिखा हुआ दिखेगा। जैसे कि आप टाइटल में अपना Channel का नाम लिख के रख सकते हैं, क्योंकि वो हमें हर बार लिखना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि टाइटल तो लगभग चेंज ही हो जाता है हर वीडियो का, लेकिन यहाँ पर Channel का नाम हम लिख के रख सकते हैं। दूसरे नंबर पे डिस्क्रिप्शन है, तो डिस्क्रिप्शन में हम लिखते ही हैं hello friends welcome back to my channel. तो इतनी लाइन तो आप लिख ही सकते हैं ताकि आपको बार-बार वो लाइन ना लिखनी पड़े। उसके अलावा जैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो सबसे लास्ट में हम टैग्स लिखते हैं, टैग्स लगाते हैं, तो वहाँ पर भी आप कुछ दो चार टैग्स जो कि कॉमन होते हैं, जो बार-बार आप लिखते होंगे, तो उन टैग्स को भी आप यहाँ पर नीचे लिख सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन का, तो वो है यहाँ पर Visibility. तो दोस्तों Visibility मतलब जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो हमें हर बार एक ऑप्शन पूछा जाता है। तो देखिए वो ऑप्शन क्या है, पब्लिक, प्राइवेट और अनलिस्टेड। ठीक है, तो ये आप पहले से ही सेट करके रख सकते हैं कि जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो आपका जो वीडियो है वो पब्लिक पर रहे, ऑटोमेटिकली अनलिस्टेड रहे या प्राइवेट रहे, वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके रख सकते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एक सेटिंग है, इसके बारे में मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाई है, आप हमारे Channel पर देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है फ्रेंड टैग्स का। तो टैग्स में देखिए मैंने यहाँ पर दो टैग्स ऑलरेडी यहाँ पर लिखे हुए हैं। आपको ऐसा लगता है कि आपको कुछ टैग्स आपको बार-बार लिखने पड़ते हैं, तो वो पहले से यहाँ पर आप लिख के रख सकते हैं, तो वो आपका टाइम जो है बचाएगा जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर सेव कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये डिफ़ॉल्ट अपलोड्स यानी कि पहले से ही यहाँ पर ये अपलोड्स रहेगा जब भी आप वीडियो डालेंगे कोई भी। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे फ्रेंड्स है एडवांस सेटिंग्स का। अब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें जनरली कुछ नहीं करना पड़ता, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार इसका जल्दी से क्विक लुक एक बार आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए, तो यहाँ पर है एक ऑटोमेटिक चैप्टर्स। तो यहाँ पर YouTube जो है वो ऑटोमेटिक जो की मोमेंट्स वगैरह हैं वो अपने आप ही वो शो कर लेगा या वहाँ पर जैसे ऐड लगा देता है, तो ये आप इसको ऑन करके रख सकते हैं। लाइसेंस हमें यही सेट करके रखना पड़ता है, क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस। ठीक है, आपके Channel की जो कैटेगरी है आप यहाँ पर क्लिक करके इसको सेट कर सकते हैं। जैसे इसकी कैटेगरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, तो आप यहाँ पर आपका Channel अगर व्लॉगिंग से रिलेटेड है, बच्चों से रिलेटेड है, गेम से रिलेटेड है, तो आप यहाँ पर कुकिंग से रिलेटेड है, तो आप यहाँ पर कैटेगरी को अपने Channel की यहाँ पर सेट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी वीडियो की लैंग्वेज का, तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं Hindi या इंग्लिश। उसके बाद नीचे टाइटल, आपकी जो डिस्क्रिप्शन और टाइटल जो आप लिख रहे हैं ना, उसकी लैंग्वेज क्या है। तो जैसे मैंने इंग्लिश में लिखा हुआ है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, तो मेरी इंग्लिश मैंने सेट की हुई है। आप Hindi में लिखते हैं तो आप Hindi भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद नीचे ऑप्शन है कमेंट्स का, तो आप यहाँ पे कमेंट्स भी ऑन ऑफ करके यहाँ पर रख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हर बार वीडियो पे आप खुद ही रिव्यू करें तो आप वहाँ पर जाकर भी ऑन ऑफ यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि कितने व्यूवर्स आपकी वीडियो को लाइक कर रहे हैं वो आपको पता चलने चाहिए, तो आप ये लास्ट वाले ऑप्शन पे भी टिक करके यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है। Show how many viewers like this video, उसके बाद आप यहाँ सेव कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर Monetisation का, जो कि सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर YouTube पर अगर काम कोई कर रहा है तो वो मोनेटाइज के लिए ही कर रहा है और पैसे कमाने के लिए ही कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन हैं, आप चाहें तो इसे अनहाइड मतलब अनटिक भी कर सकते हैं, लेकिन इसे टिक करके रखिए। इससे क्या होगा कि जब आप लंबी वीडियो बनाते हैं ना, आठ मिनट से ज़्यादा की वीडियो जब आप बनाते हो तो आपकी वीडियो के बीच में भी ऐड आती है, उसको कहते हैं मिड रोल, ठीक है। अगर आप इसको हटा देंगे तो बीच में ऐड नहीं आएंगी, शुरू में, लास्ट में, ऊपर या नीचे, इस तरह की एड्स ही आएंगी। तो यहाँ पर ऐसे कुछ और सेटिंग्स नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं परमिशंस की। तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा और ध्यान से इन सारी चीज़ों को समझिएगा। तो फ्रेंड्स परमिशंस में आपके Channel की परमिशंस के बारे में पूछा जाता है कि आप किसी और दूसरे बंदे को भी अपने Channel पे एक्सेस करने का परमिशन देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते। इससे होता क्या है कि अगर मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपके Channel पर कोई दूसरा भी अपलोड कर सके, एडिट कर सके वीडियो को, Channel में कुछ चेंजेस कर सके, तो वो दूसरा बंदा भी कर सकता है। अगर आप नहीं चाहते तो आप अकेले ही इसके ऑनर बन के रह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है फ्रेंड्स कम्युनिटी, कम्युनिटी के ऊपर क्लिक करके देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कम्युनिटी के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ध्यान देने वाली बात क्या है, यहाँ पर ये अप्रूव्ड यूज़र, तो अप्रूव्ड यूज़र वो हैं जैसे कि मान लीजिए आप चाहते हैं कि कोई कमेंट आपके Channel पे जो कर रहा है लगातार, आप उसको अप्रूव करके रख, रखना चाहते हैं। अगर उनका कमेंट बार बार स्पैम में जा रहा है या कुछ आप ऐसे यूज़र्स को कुछ अप्रूवल देना चाहते हैं तो वो आप ऑलरेडी यहाँ पर उनके Channel का नाम या लिंक यहाँ पर डाल के रख सकते हैं। इसके साथ ही नीचे एक ऑप्शन फ्रेंड और होता है हिडन यूज़र। तो देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ यूज़र्स को हिडन किया हुआ है, यानी कि ये लोग जो थे मेरे Channel के ऊपर मतलब बेतुके से कमेंट्स वगैरह कर रहे हैं, स्पाम भेज रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट वाले मैसेज कर रहे हैं, तो मैंने वहाँ के जो उनके जो लिंक या Channel के नाम थे ना वहाँ पर लिखे हुए हैं, तो आप भी इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा देखिए आप चाहते हैं कि आपके Channel पे कुछ वर्ड्स हैं जो वो ब्लॉक करना चाहते हैं। मान लीजिए कोई आ, ऐड लिख रहा है या कोई कोई गाली गलौज या इस तरह की बातें आपके Channel पे या कमेंट वीडियो पे कमेंट कर रहा है, तो उन वर्ड्स को ना आप यहाँ पर लिख के उनको ब्लॉक कर सकते हैं। जब आप वो वर्ड यहाँ पे लिख देंगे तो आपके Channel के वीडियो के ऊपर कमेंट सेक्शन में कोई भी उन वर्ड्स को नहीं लिख पाएगा। उसके साथ ही आप देखिए ब्लॉक लिंक का एक ऑप्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है ये। यहाँ पर क्लिक अगर आप करेंगे तो आपके वीडियो के ऊपर जो कमेंट में जो लोग लिंक डाल देते हैं ना, तो किसी भी तरह का कोई भी लिंक आपकी वीडियोस पे नहीं डाल पाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक ऑप्शन है फ्रेंड्स, क्योंकि जब लगातार हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कोई लिंक वगैरह डालते रहते हैं ना, तो हमारी वीडियोस भी स्पाम वगैरह की कैटेगरी में आती चली जाती है और YouTube उसको आगे प्रमोट नहीं करता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कुछ सेटिंग्स थी जो हमें जाननी बहुत ही ज़रूरी होती है। जब भी आप YouTube पर Channel बना रहे हैं तो इस तरह की सेटिंग्स आपको ज़रूर यहाँ पर करके रख लेनी चाहिए। अब बात करते हैं कि जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो उस टाइम आपको कौन-कौन सी सेटिंग्स का ध्यान रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स उसके लिए हम आपको ले चलते हैं अपने YouTube के स्टूडियो ऐप पर। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए यहाँ पर YouTube स्टूडियो के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर मैंने YouTube स्टूडियो की ऐप खोल ली है और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं पहले एक वीडियो खोल लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा जब वीडियो अपलोड करते हैं ना तो उस वक्त हमें कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स पर ध्यान देना चाहिए, तो वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक ये वीडियो ओपन कर ली है, ठीक है। तो जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो उसके बाद इस तरह के हमसे ऑप्शन पूछे जाते हैं, जैसे कि ये हमारा थंबनेल, तो हम बहुत अच्छा हमें थंबनेल बनाना चाहिए ताकि वो लोगों को अट्रैक्टिव लगे। उसके बाद हमें एक टाइटल बहुत अच्छा चुनना चाहिए, तो टाइटल से ही आपकी जो वीडियो होगी वो लोग देखेंगे टाइटल पढ़ के ही। उसके बाद डिस्क्रिप्शन हमें लिखना पड़ता है, तो ये तो सारी नॉर्मल सी चीज़ें हैं। उसके बाद जो एक इम्पॉर्टेंट जो एक फीचर्स होता है ना फ्रेंड्स, वो है Visibility. तो Visibility के अंदर हमारे पास तीन ऑप्शंस होते हैं और फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं जिसको लोग इग्नोर कर देते हैं और इसके ऊपर मैंने डिटेल्ड में वीडियो बनाई है, आप हमारे Channel पर जाकर देख सकते हैं या आपको ऊपर भी यहाँ पर शो हो रहा होगा। आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, क्योंकि इसके बाद ही आपके Channel पे ग्रो होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब आप इन तीनों सेटिंग्स को जान जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये सेटिंग्स हमें करनी होती है। उसके बाद ऑडियंस सेट करनी पड़ती है, प्लेलिस्ट आप बना सकते हैं और उसके बाद लास्ट में हमें टैग्स यहाँ पर अपनी वीडियो पे लिखने होते हैं। और टैग्स किस तरह से आप लिख सकते हैं या किस तरह से टैग्स ढूंढ सकते हैं, इसके ऊपर भी हम आप एक नई वीडियो बनाने वाले हैं, तो हमारे Channel को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिसमें आपको बताएंगे कि हम किस तरह से अच्छे-अच्छे आप वीडियोस के लिए टैग्स ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं जब हम वीडियो अपलोड करते हैं और ये सारी सेटिंग्स हमें करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको अपने YouTube channel के ऊपर जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं उसके बारे में भी बताया और यहाँ पर वीडियो अपलोड करते वक्त जो सेटिंग्स हमें ध्यान रखनी चाहिए उनके बारे में भी मैंने आपको यहाँ पर बताया।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने YouTube की सभी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में जाना, जैसे कि YouTube channel के Keywords कहाँ पर लिखे जाते हैं, डिफ़ॉल्ट अपलोड्स किस तरह से आप कहाँ पर कर सकते हैं, YouTube के एनालिटिक्स आप किस तरह से चेक कर सकते हैं, और भी बहुत सारी सेटिंग्स हमने यहाँ पर आज देखी। और उसके साथ साथ वीडियो अपलोड करते वक्त किस तरह से हमें सेटिंग्स करनी पड़ती हैं या क्या-क्या सेटिंग्स हमारे सामने आती हैं वो भी हमने यहाँ पर जाना। तो दोस्तों, इससे रिलेटेड हमने पहले ही बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे Channel पर ज़रूर जाकर देखिए, वो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होंगी, क्योंकि वहाँ पर हमने आपको वीडियोज़ अपलोड करने का तरीका, शॉर्ट्स अपलोड करने का तरीका, शॉर्ट्स viral करने का तरीका, सारा कुछ हमने आपको बताया है। तो आप हमारे Channel पर ज़रूर जाकर देखिएगा। तो दोस्तों, अभी के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक भी कीजिएगा और Channel को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।